अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोग के साथ लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार से चिकन मावा यानी चिकन खोया या फिर कहिए कश्मीरी चिकन की रेसिपी, जो कि आपने इसके पहले ना तो इसे खाई होगी और ना ही देखी होगी, पर इतनी ज़्यादा लाजवाब बनती है। आप इसे ईद में ट्राई करें या फिर किसी ख़ास के लिए इसे आप ट्राई कर सकते हो, जो भी खाएगा तो वो खाते ही रह जाएगा, इतनी ज़्यादा मज़े की लगती है रियली। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम प्रिपरेशन कर लेते हैं, जो मैं इसमें मसाले ऐड करने वाली हूँ। तो मैं तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ वन टीस्पून जितना वाइट मिर्च यानी यह दखनी जिसे दखनी कहते हैं या वाइट पेपर, और वन टीस्पून जितना ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च। इसी के साथ आठ से दस दस से बारह यहाँ पे मैं ग्रीन कार्डमम यानी हरी इलायची ले ले रही हूँ। ये इसका जो मेन मसाला है बहुत मज़े का है, इसे हमने ग्राइंड कर लिया है और इसे एक छन्नी की मदद से हम छान लेंगे। चूँकि हमें फाइन पाउडर चाहिए इसलिए हम इसे छान लेंगे और जो इसका छिलका वगैरह इसे डिस्कार्ड कर देंगे। और ये खुशबूदार मसाला हमारा पाउडर हमारा रेडी है, जिसे हम एक छोटे बाउल में ट्रांसफ़र करके अभी साइड कर देंगे। चलते हैं नेक्स्ट हम तैयारी कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे थ्री मीडियम साइज़ की प्याज को गोल्डन होने तक फ्राई कर लिया था। इसी के साथ मैं बहुत ही थोड़े से यहाँ पे गरम मसाले ले रही हूँ, स्पाइसेस ले रही हूँ, जिसमें से यहाँ पे हाफ़ टी स्पून जितना शाही ज़ीरा और वन मैंने यहाँ पे बादियान यानी स्टार अनिस लिए हैं, छोटे टुकड़े मैंने दालचीनी के और छोटे टुकड़े जायफल के और एक बड़ी इलायची का छिलका निकाल करके ले लिया। इसी के साथ मैं यहाँ पे नट्स ऐड करूँगी, जो कि मैंने यहाँ पे आठ से दस बादाम लिए हैं, आठ से दस काजू लिए हैं और वन टेबल स्पून जितना मैंने यहाँ पे तरबूज के बीज लिए हैं यानी वाटरमेलन सीड्स। और इसका हम एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। और ये पेस्ट इतना लाजवाब बनता है कि आपको मैं क्या ही बताऊँ कि इतना लाजवाब ये हमारी ग्रेवी को कर देगा है कि इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है। आइए चलते हैं नेक्स्ट प्रिपरेशन की तरफ, इसे भी अभी साइड कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने चिकन लिया है वन के जी जितना, इसे हम मैरिनेट करके बनाएंगे। आप इंस्टेंटली बना सकते हो। इसमें मैंने छोटे छोटे से कट भी लगाए हैं और इसमें मैं यहाँ पे दही लूँगी। दही आपको बिल्कुल फ्रेश लेनी है, गाढ़ा दही लेना है, फ्रेश दही लेना है, इस बात का ध्यान आपको रखना है। तो यहाँ पे one and half table spoon जितना मैंने दही को ऐड किया है। इसी के साथ हरी मिर्चों का पेस्ट या फिर आप दरदरा सा हरी मिर्चों को यहाँ पे ले लीजिएगा, जो कि मैंने one and half table spoon जितना लिया। आप अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ पे हरी मिर्चा ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ मैं यहाँ पे नमक ऐड कर रही हूँ अपने टेस्ट के हिसाब से, काली मिर्चों का पाउडर हाफ़ टी स्पून जितना, और इसी के साथ मैंने जो मसाला बनाया था उसे हम हाफ़ टी स्पून जितना ऐड कर देंगे। बाकी हम ग्रेवी बनाने में ऐड करेंगे। अभी इसे हम साइड कर देते हैं और मैरिनेट कर देते हैं इसे। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया, हाथों की हेल्प से मिक्स करें या फिर आप किसी स्पून की हेल्प से इसे मिक्स कर दें और आप इसे इंस्टेंटली बना सकते हो। पर इसे मैं फाइव से टेन मिनट्स के लिए रेस्ट के लिए रखूँगी। ऑयल को हीट होते हुए भी फाइव से टेन मिनट्स हो जाते हैं। और तो इसमें मैं एक कुकवेयर में इसे बनाऊंगी, आप किसी भी कढ़ाई वगैरह में बना सकते हैं। पर हाँ, एक बात और है, मैं इसे देसी घी और बटर में ही पूरा का पूरा बनाने वाली हूँ। मैं ऑयल का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करूँगी, जिसमें मैंने टू टेबल स्पून जितना देसी घी ऐड किया है और मैंने यहाँ पे एक पूरा butter hundred grams butter use किया है।
जब बटर मेल्ट हो जाएगा तो मैं यहाँ पे दो तीन छोटी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी का और एक स्टार अनीस का यानी बादियान का इसमें डाल दूँगी और इसी के साथ मैं वन बाई वन करके इसमें ड्रॉप ट्रांसफ़र कर दूँगी चिकन को। मैं वन बाई वन करके इसलिए ऐड कर रही हूँ जिससे कि ये थोड़े थोड़े से स्प्रेड होते हुए फैलते हुए जो फ्राई भी हो जाएँगे, इसलिए मैं इस तरह से ड्रॉप कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे डायरेक्टली ही ट्रांसफ़र कर दें। तो इस तरह से इसे हम फाइव मिनट्स के लिए भी नहीं टच कर रहे हैं, इसके बाद इसे हम फ्लिप करेंगे। तो इसे मैंने चला दिया है फाइव मिनट्स के बाद और इसे हम भून लेंगे क्योंकि ऑलरेडी इसमें नमक वगैरह ऐड है, इसलिए इसे आप अपने हिसाब से फाइव से टेन मिनट्स के लिए फ्राई कर सकते हो। और ये बहुत ही ज़्यादा कश्मीरी चिकन इतना ज़्यादा मज़े का लगता है कि आप को ये जब आप बनाएँगे ना तो जो भी खाएगा वो आपकी तारीफ़ करते हुए नहीं थकेगा। और एक बात का आपको ध्यान रखना है, आपने देखा होगा मैंने यहाँ पे जिंगर और गार्लिक पेस्ट नहीं ऐड किया है। आपको बिल्कुल भी गार्लिक का इस्तेमाल यहाँ पे नहीं करना है। इस चिकन में मैं गार्लिक का इस्तेमाल नहीं करूँगी, जबकि जिंगर पाउडर के मैं यानी कि मैं अदरक का पाउडर इस्तेमाल करूँगी। और जिंगर गार्लिक हमें फ्रेश जिंगर गार्लिक यानी अदरक और लहसुन फ्रेश यहाँ पे इस रेसिपी में नहीं ऐड करना है। मुझे मिर्ची थोड़ी कम लग रही तो मैं यहाँ पे हरी मिर्ची का यूज़ कर रही हूँ। उसी के साथ जो मैंने दही बचाया था फ्रेश उसे हम ऐड कर देंगे, बीट किया हुआ दही है। और आप यहाँ पे रेड चिली का पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे रेड चिली पाउडर का भी यूज़ नहीं किया है और इसे हम फ्राई कर लेंगे। अगर आपको बटर या घी यहाँ पे कम लगे तो आप इसमें घी या बटर को अप्लाई ऐड कर सकते हैं। किसी भी पॉइंट में आप बटर या घी को ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ में यहाँ पे ये जो मैंने मसाला, खुशबूदार मसाला बनाया था उसे ऐड कर देंगे। साबुत हरी मिर्चियाँ दो से तीन ऐड कर देंगे एक अच्छा सा कलर फ्लेवर के लिए। और ये बहुत ही मज़ेदार सा बनकर रेडी होता है, जो कि आपको देखने में भी लग रहा होगा। ये काफ़ी हद तक भुंज गया है, ट्वेंटी मिनट्स हो गए इसे फ्राई करते हुए। तो इस पॉइंट में मैंने यहाँ पे खोया ऐड किया है। चूँकि हम लोग khoya chiken बना रहे हैं तो यहाँ पे खोया ऐड करेंगे। और यहाँ पे मैं एक बटर, सौ ग्राम का बटर और ऐड कर रही हूँ, जिससे कि इसमें थोड़ा सा ऑयल भी हो जाए। आप देखते हुए बटर या घी का इस्तेमाल स्टार्ट से ही पूरा का पूरा कर सकते हैं, या बीच में अगर आपको कम लगे तो इसे ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है खोया और बटर के एक साथ। जैसा कि मैंने कहा कि मैं जिंगर पाउडर के यूज़ करूँगी, तो यहाँ पे मैंने अदरक का पाउडर यूज़ किया है वन टेबल स्पून जितना। मैंने यहाँ पे फ्रेश जिंगर और गार्लिक यानी अदरक और लहसुन को फ्रेश नहीं यूज़ किया है, आप स्किप कर दीजिएगा। ख़ासकर आप लहसुन को बिल्कुल स्किप कर दीजिएगा। और जो मैंने मैरिनेशन में रखा था उस बॉयल में मैं पानी ऐड करके इसमें ऐड कर दूंगी और थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए आप एक अच्छे से खुशबू आने तक, एक सौंधापन आने तक आप इसे फ्राई कर लीजिएगा, क्योंकि कोई कच्चा वाला तो आइटम है नहीं इसमें। बस आपको यहाँ पे एक सौंधापन लाने तक आपको ऐड करना है। ये काफ़ी हद तक कुक हो गया है। मुझे थर्टी मिनट्स से ट्वेंटी फाइव मिनट्स जितने हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बटर खुशबू के लिए लास्ट में ऐड किया और खुशबू के लिए जो मैंने मसाला बचाया था उसे पूरा का पूरा इस पॉइंट में ऐड कर देंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करते हुए इसकी आप ग्रेवी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। दूध से ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनकर रेडी होती है। आप दूध की जगह पानी का इस्तेमाल कर सकते हो, पर जब आप कश्मीरी चिकन बना रहे हो तो आप यहाँ पर दूध का इस्तेमाल करिएगा, जिससे कि रियली इतनी ज़्यादा मज़े की ग्रेवी लगती है, जो भी खाएगा वो तारीफ़ करेगा। रियली बहुत मज़े की लगती है। अगर आपने आज तक इसे नहीं ट्राई किया है तो इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई करिएगा, फिर हमें बताइएगा कि आपको ये रेसिपी तो आपको ये चिकन कश्मीरी कैसा लगा है। शायद ही कि ये आपने इसके पहले इतना अच्छा चिकन नहीं खाया होगा। जितने भी आपने चिकन बनाए होंगे, मैंने जितने भी चिकन बनाए, बहुत सारे मैंने चिकन बनाए, सबसे अच्छा मुझे ये लगा, इसलिए मैं आप लोग को बता रही हूँ। रियली बहुत मज़े का लगता है। इसे फाइव मिनट्स के लिए मैंने मीडियम टू लो फ्लेम में कुक किया है, जिससे कि इसमें जो ऑयल वगैरह है वो ऊपर आ जाए। और ये देखिए, ये बहुत ही लुकिंग भी किसी भी आ, सारे जितने भी चिकन है सबसे अच्छी इसकी लुकिंग है और सबसे ज़्यादा इसका टेस्ट अच्छा है। और इसमें कई सारे मेवे नट्स वगैरह ऐड होंगे जिसे हम देसी घी में फ्राई करके ऐड करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने कई सारे नट्स लिए हैं जिससे कि मैं वन टेबल स्पून जितना देसी घी ऐड करूँगी एक पैन में और इन्हें फ्राई कर लूँगी, जिसमें मैंने किशमिश ली है, काजू लिए हैं, बादाम लिए हैं और वाटरमेलन सीड्स लिया है, यानी कि तरबूज के बीज। और इसे क्रिस्पी होने तक हमें गोल्डन होने तक फ्राई करना है, जिससे कि जो ये बहुत ही ज़्यादा मज़े का लगता है। जैसे हम ग्रेवी में ऐड करते हैं तो ये बहुत मज़े की ग्रेवी लगती है, बहुत टेस्टी लगती है कि सॉस से भी कहीं ज़्यादा। जब आप बनाएंगे तो आपको खुद ही बिलीव हो जाएगा कितनी ज़्यादा ये टेस्टी बनकर रेडी होती है। तो इसे वो हमें फाइव मिनट्स लगे हैं लो फ्लेम में फ्राई करते हुए और ये बिल्कुल परफेक्ट फ्राई हो गया। तो इसे मैंने chikenkorma में ऐड कर दिया है, चिकन कश्मीरी में ऐड कर दिया और आप इसका टेक्सचर देख सकते हो कितना लाजवाब, कितना बेहतरीन हमारा ये चिकन कश्मीरी बनकर रेडी हुआ है। रियली बहुत मज़े का इसे सर्व करते हैं और इसका टेक्सचर देखिए, इसकी जो ग्रेवी है कितनी टेम्पटिंग है, कितनी मज़ेदार है। आप इसे मटन में बना सकते हो सेम मेथड के साथ और आप देख सकते हो इसकी लुकिंग जितना ये देखने में टेस्टी लग दिख रहा है, रियली उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी है। अगर आपने अब तक नहीं ट्राई किया है ये तो है, डेफिनेटली मैं कह सकती हूँ कि आपने इसके पहले इसे कभी भी नहीं ट्राई किया होगा। ये फर्स्ट वीडियो है पूरे यूट्यूब में, आपको ये कहीं भी नहीं मिलने वाली है। आप देख लीजिए, चेक कर लीजिएगा, आपको ये कहीं भी नहीं मिलेगी। इस मेथड से आपको कहीं भी नहीं मिलने वाली है। बिल्कुल परफेक्ट मेथड है, बहुत ही मज़े का, बहुत टेस्टी कश्मीरी चिकन बनकर रेडी होता है। तो अगर आप इसे ट्राई करेंगे ईद में तो रियली बहुत मज़े का लगेगा। और जब भी आप ट्राई करिएगा मेरे साथ ज़रूर से शेयर करिएगा कि आपका कश्मीरी चिकन कैसा बनकर रेडी हुआ है। उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन में बताइए और वीडियो को लाइक करिए।
और अगर आपको मेरे सारे वीडियोस अच्छे लगते हैं, रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि मैं वीडियो अपलोड करूँ तो वो आसानी से आपको फ्री में देखने को मिल सके। बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आप सबको ईद की ढेर सारी मुबारकबाद, खुश रहें, आबाद रहें, सबकी ईद अच्छी हो। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thank you for watching.